गेस्ट का फोना चुका है और कुछ पटाफट से बना के तयार करना हो एक दम कुएक इंस्टाइट रेसिपी तो एक कडाही लिया है उसमें मैंने डाल दिया तीन से चार चमच मस्टर ऑईल मस्टर ऑईल में ही मज़ीदार बनता है यहां पर मैंने एक हरा शिम्ला मिर्च लि श्रिम्ला मिर्च को हमें तो वसना कर दोल लिस दी बालें उसको एक डम कर वर facil रहें वो सब्सक्राइब कारी treaty से लिजुच कव्यों लungeंती के नियुक्ति कर दोस्तों मैं लॉकक हे या सब्सक्राइब भूख़र रेसिपी दियार होगी, साथ ही जब इसे 2-3 मिनट हम भून लेंगे, इसको सौते कर लेंगे, उसमें मैंने डाल दिया है पनीर के क्यूप्स को, क्यूंकि क्यूप्स को हमें बहुत जादा रेड नहीं करना है, इस स्टेज में मैंने इसमें आड कर दिया नमक स्वादा नुसा अगर आप लहसन प्याज नहीं पसंद करते हैं या फिर आप नहीं खाना चाहते हैं तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्रॉय करें और ये देखिए, लगबग चार से पांच मिनट मैंने इसे पकाया है और इस स्टेज पे हमारे शिमला मिर्च और पनीर बिलकुल रेड़ी है ऐसा करने से इसमें जो हम मसाले भूनेंगे वो मसाले भी ऑईल में अच्छी तरीक से पक जाएंगे और हम सबजी में बहुत जादा ऑईल भी नहीं यूज़ करेंगे क्योंकि जब हमें रोज-रोज की सबजी बनानी होती है तो हमें बहुत ज़्यादा ओयल नहीं यूज़ करना चाहिए, वो थोड़ा सा अनहेल्दी हो जाता है तो ओयल तो हमारा गरम था ही, उसमें मैंने डाल दिया है, वान फोर्थ टेबिल स्पॉन हींग साथ ही मैंने एक हरी मिर्च को वर्टिकली स्लिट कर रखा था और एक इंच अद्रख को जूलियंस में कट कर रखा था, उन सभी चीजों को इसमें डाल दिया है 30 सेकंड के लिए से पकाया है, और उसमें मैंने एड़ कर दिया, दो लाल वाले टमाटर एक दम लाल लाल वाले जो टमाटर आते हैं, उनी को लिया हुए है, बिल्कुल पके हुए टमाटर को टमाटर डालने के साथ ही हम इसमें डालेंगे, हाफ टेबल स्पॉन नमक, हाफ टेबल स्पॉन हल्दी पाउडर और साथ ही मैंने इसमें आड़ किया है आधा चमच धनिया पाउडर आधा चमच जीरा पाउडर और इन सबी मसालों के साथ मैंने इसमें इसको अच्छी तरीकी से भूना है फ्लेम को हमारा इस वक्त low to medium रखना है जिससे की हमारा टोमेटो अच्छी तरीकी से पक चाहे यहाँ पे हम प्याज और लहसुन के बगेर ही बना रहे हैं तो यहाँ पे मैंने उन चीज़ों को अड़ नहीं किया है साथ ही दोस्तों इसमें हम अड़ कर देंगे हाफ टेबिल स्पून सबजी मसाला जो मार्केट में रेगुलर सब्जी मसाले के पैकेट आते हैं मैंने वही पैकेट यूज किया है और मैंने यहाँ पे एक चमच लाल कश्मीरी मिर्च डाल दिया है कश्मीरी मिर्च पाउडर डालने से सब्जी हमारी लाल होती है और हमारा टमाटर भी सफिशेंटली मैसी हो चुका है इसको मैंने लगबग 5 मिनट के लिए पकाया है और टमाटर मैसी हो चुका है और यहां पे मैंने एक कप पानी इसमें अड़ कर दिया पानी डालने के साथ ही हम एक बार मिक्स करेंगे और उसको कवर करने के तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे तीन मिनट में एक अच्छा बॉयल आ गया था और बॉयल आने के साथ ही मैंने कवर को हटाया है और उसमें मैंने डाल दिया है जो हम लोगों ने सबजियों को सौते करके रखा था पनीर और शिमला मिर्च को जो हम लोगों ने स्टर फ्राई करके रखा था उसको मैंने इसमें अड़ कर दिया है और इन सबी चीजों को पहले हम खोल के दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे उसके बाद मैंने लेड लगा दिया है लिड लगा के मैंने यहाँ पे तीन से चार मिनट के लिए पकाया है सबी चीज़े बिल्कुल परफेक्टली कुक हो गई है अब बारी आती है हमारी करी की तो दोस्तों आपको इसमें कितना करी रखना है इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं अच्छा लगता है या फिर यह बहुत करी में नहीं अच्छा लगता है क्योंकि शिमला मिर्च का टेस्ट में पानी आने लगता है तो मैंने इसमें बहुत ज़्यादा करी नहीं रखी है इस स्टेज पे मैंने इसमें आड़ किया है आदा चमच गरम मसाला और साथ ही हम इसमें आड़ करेंगे एक चमच कसूरी मेथी गरम मसाला और कसूरी मेथी का जो टेस्ट इस वक्त डालने से आता है वो बहुत ही ज़ादा लाजवाब आता है इन सबी चीजों को मिक्स कर लिया है और अब आती है इसकी सर्विंग की बारी दोस्तों बहुत ही जादा डिलीशियस बन की ये सबजी तयार होती है तो इस तरीके से आपने शिमला मिर्च और पनीर की सबजी को जरूर ट्रॉय करना है अगर आपके पास रेड शिमला मिर्च नहीं है तो आप इसको सिर्फ ग्रीन की भी हेल्प से बना सकते है मुझे ये इसली अवलेबल हो गया तो मैंने रेड और ग्रीन दोनों लेकि बना दिया आप केवल एक शिमला मिर्च से भी से बना सकते है सबजी बहुत ही instant and quick है आपने देखा कितनी फटा-फट से बनके ये तैयार हो गई और हर किसी को बहुत पसंद आएगे आप इसको चावल के साथ, पूरी के साथ, बिर्यानी के साथ, तहरी के साथ, किसी भी तरीके से जोई कर सकते हैं मुझे पूरी उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई होते एक लाइक जरूर कर दें, साथ ही से फ्रेंट्स और फार्मली के साथ, शेयर करें Thank you very much, thanks for watching, bye bye till my next video comes